हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं साउथ अफ्रीका वर्सेस बांग्लादेश के बीच में जो मैच खेला जाएगा twenty second match T twenty world cup का। दोस्तों इस वीडियो में आपको साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश के ऐसे ऐसे प्लेयर्स के बारे में जानकारियाँ मिलने वाली है जो कि आपकी फैंटेसी विनिंग टीम में बहुत मदद करने वाला है टीम बनाने के लिए। बस आपको पूरा वीडियो देखना है और इस वीडियो के बाद कोई भी फर्दर अपडेट आता है, आफ्टर टॉस के बाद कोई भी न्यूज़ आता है या आफ्टर टॉस के बाद कोई ऐसा इंपॉर्टेंट टिप्स जो आपकी फैंटेसी विनिंग टीम बनाने में बहुत मदद करने वाला है, तो वैसे कुछ इंपॉर्टेंट जो भी चीज़ें होती है वो आपको टेलीग्राम पे बता दी जाता है, क्योंकि बार बार वीडियो बनाना पॉसिबल नहीं होता है। तो आपका हमारे टेलीग्राम चैनल से जुड़ना बहुत ज़रूरी है और बिल्कुल फ्री है। कैसे जुड़ सकते हैं, आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन एंड कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दे दिया गया है, जल्दी से जाइए, जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। ठीक है, अब दोस्तों ये मैच खेला जाएगा सिडनी के ग्राउंड पे, जो सिडनी का ग्राउंड है। दस मैच ओवरऑल अगर इंटरनेशनल देखें तो दस मैच खेले गए जिसमें एक सौ अड़सठ का एवरेज स्कोर है। बीबीएल में एक सौ उनसठ का एवरेज स्कोर रहा था छः मैचेज में और सत्तावन विकेट पेसर्स ने तो सोलह विकेट स्पिनर्स ने लिए थे, यानी पेसर्स ने डोमिनेट किया था। तो यहाँ से आपको एक चीज़ समझ में आता है, डिसेंट विकेट है, 150 170 के समथिंग स्कोरिंग देखने मिल सकता है, पेसर्स डोमिनेट करते हैं, ये मोस्ट ऑफ द केसेस में होता है। बट अब देखो यहाँ पे रिसेंटली ऑस्ट्रेलिया वर्सेस श्रीलंका का दो मैच खेला गया था जिसमें एक सौ सत्तावन का एवरेज स्कोर जो कि डिसेंट है, जो मैंने आपको ऊपर बताया 150 से 170। उसके अलावा यहाँ पर स्पिनर्स ने 10 विकेट और पेसर्स ने जो है 20 विकेट निकाले। पेसर्स ने ही डोमिनेट किया, बट यहाँ पे स्पिनर्स को भी विकेट मिले थे, आपने देखा होगा यहाँ पे सामने आपको दिख रहा होगा। ठीक है, यहाँ पे छः और यहाँ पे चार। अब देखो जो एक मैच खेला गया है अभी रिसेंटली न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच में, न्यूजीलैंड ने 200 स्कोरिंग की थी। अब ये तो डिसेंट स्कोरिंग था, लेकिन देखो अगर बल्लेबाज को ज़्यादा अच्छा खेल जाता है तो कभी कभार स्कोरिंग देखने मिल जाता है, क्योंकि बल्लेबाजी करना उतना कठिन नहीं है यहाँ पे। प्लस अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे भी स्पिनर्स ने जो है पाँच विकेट ले लिया और पेसर्स ने तो डोमिनेट किया हुआ है, बट स्पिनर्स ने कैसे विकेट लिया वो चीज़ देखो। जो मैं हमेशा आपको बोलता हूँ एक कंडीशन रहता है, या तो सामने वाली टीम जो फर्स्ट इनिंग में बैटिंग करी है वो डोमिनेट कर रही है सामने वाली टीम के अगेंस्ट, जैसे लास्ट मैच में ऐसा हुआ ऑस्ट्रेलिया के सामने न्यूजीलैंड ने डोमिनेट किया और उनके स्पिनर्स को जैसे मिचेल सेंटनर को तीन विकेट मिल गया प्रेशर में, ठीक है, क्योंकि ये लोग तो कॉलेज कर रहे हैं अब ऑस्ट्रेलिया की टीम, तो इस सिचुएशन में, या फिर कोई ऐसा बल्लेबाज जो स्पिन के सामने बहुत ज़्यादा स्ट्रगल करता है तो ईजिली विकेट दे देता है, तो ऐसे सिचुएशन में स्पिनर्स को विकेट मिल सकता है, but most of the cases में पेसर्स को ज़्यादा सपोर्ट रहता है। तो ये है पिच रिपोर्ट, ये कंक्लूजन निकला। ठीक है, अब देखेंगे हेड टू हेड रिकॉर्ड, दोनों ही टीम के बीच में सात मैच हुए, सातों के सातों साउथ अफ्रीका ने जीता। इस मैच में थोड़े बहुत रेन के चांसेस है दोस्तों। रेन के चांसेस कब हैं वो मैं आपको बता दूं। देखो लोकल टाइम के अकॉर्डिंग ग्यारह बजे से लेके चार बजे के बीच में, local time in the sense Australian time के बीच में, ये ये जो है ग्यारह बजे से लेकर चार बजे के बीच में रेन चांसेस हैं, मतलब आएगा जाएगा आएगा जाएगा, इस तरीके से थोड़ा सा और होगा प्रेसिपिटेशन, ठीक है। बट ये मैच स्टार्ट होगा ऑस्ट्रेलियन टाइम के अकॉर्डिंग दो बजे, ठीक है। अब ऑस्ट्रेलियन टाइम के अकॉर्डिंग दो बजे मैच स्टार्ट हो रहा है तो चार बजे तक बारिश आएगा, बचे जो दो घंटे इनके बाद, क्योंकि छः बजे से इंडिया और नीदरलैंड का मैच है ऑस्ट्रेलियन टाइम के अकॉर्डिंग, तो उसमें इनको मैच करवाना पड़ेगा और पाँच बजे तक कहीं ना कहीं बारिश थोड़ा बहुत आपको रुकता हुआ दिखेगा। तो हो सकता है कि मैच शॉर्ट हो जाए या फिर पूरा भी हो सकता है, क्योंकि जब वेदर फोरकास्ट थोड़ा बहुत सुधर सकता है। अभी का रिपोर्ट मैं आपको बता रहा हूँ, हो सकता है बाद में थोड़ा रिपोर्ट सुधर जाए, तो वो चीज़ है। अभी का जो मैंने आपको बताया, तो हो सकता है गेम छोटा हो जाए, तो ये चीज़ थोड़ा सा ध्यान रखना। दोनों ही टीम के बैटिंग बॉलिंग स्टाइल देख लो यहाँ पे। साउथ अफ्रीका ने जो एक मैच खेला है, नो रिजल्ट रहा है अनफॉर्चुनेटली। यहाँ पे इनके तीन जो तीन चार बैट्समैन है जो लेफ्ट हैंडर है। बांग्लादेश में जो ऑफ स्पिनर है आफिफ सॉरी मोसद्दक हुसैन, तो इनको अच्छा खासा बॉलिंग मिल सकता है, या फिर ये लोग मेहदी हसन मिराज को खिला सकते हैं। बट जिस तरीके की विकेट है, पेसर्स को ज़्यादा मदद रहता है, तो मुझे नहीं लगता सौम्य सरकार को ये लोग बाहर करेंगे। और इनकी भी टीम में चार लेफ्ट हैंडर है, तो यहाँ पे एदन मार्करम के चांसेस बढ़ जाते हैं बॉलिंग डालने के या स्टब्स के। वैसे ये लोग पहले एदन मार्करम को प्रेफर करते हैं ओवर स्टब्स बॉलिंग के लिए, ठीक है। तो दोनों टीम में लेफ्ट हैंडर्स की संख्या ज़्यादा है, ध्यान रखना। अब बांग्लादेश की playing eleven with important players की बात करें रिसेंट स्कोर के साथ, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर तो शकीब अल हसन, आफिफ हुसैन, हसन महमूद, मुस्ताफिजुर रहमान। बट सौम्य सरकार चूँकि लास्ट मैच में तीन ओवर डाला और दो ओवर डेथ में लेके आए, कंडीशन के अकॉर्डिंग शूट करेगा क्योंकि ये मतलब फास्ट गेंदबाज हैं, प्लस ओपन कर रहे हैं, तो ये इंपॉर्टेंट होते हैं। नजमुल हुसैन शांतो कभी कभार बीस तीस में स्कोरिंग करके चले जाते हैं। लिटन दास रिसेंटली इनकी टीम के ऐसे प्लेयर हैं जो कि बीस तीस में स्कोरिंग इन्होंने भी की हुई है, लास्ट मैच में फ्लॉप हुए थे, तो ये तीनों पर ध्यान रखना। प्लस यहाँ से तास्किन अहमद ने चार विकेट लिया, पेस है इनके पास, इस वजह से इस इस टाइप के विकेट पे इन्होंने मतलब इन्हें सूट करता है, ठीक है। मुस्ताफिजुर रहमान इंपॉर्टेंट प्लेयर तो है लेकिन आउट ऑफ फॉर्म चल रहे हैं। तो ये कुछ प्लेयर्स हैं और ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको ध्यान रखना है। अब इनके जो कहाँ कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है वो देख लो। तास्किन अहमद, हसन महमूद पावर प्ले में, डेथ में ये लोग हसन महमूद और मुस्ताफिजुर को ट्राई करते हैं, बट लास्ट मैच में सौम्य सरकार और मुस्ताफिजुर आए थे, सौम्य सरकार के दो ओवर, बट हसन महमूद आते हैं। इवन अगर इन लोगों में से किसी का दिन खराब रहता है तो तास्किन अहमद भी आ सकते हैं, चांसेस कम रहते हैं लेकिन आ सकते हैं कभी भी, ठीक है। जनरली मुस्ताफिजुर और हसन महमूद को आप डेथ में देखेंगे, बट लास्ट मैच में सौम्य सरकार आए थे, ठीक है। अब इनकी टीम से जो चार चार ओवर की बॉलिंग करते हैं वो कौन है? तास्किन अहमद, हसन महमूद, शकीब अल हसन, मुस्ताफिजुर, ये लोग अच्छे खासे बॉलिंग डालते हुए दिखेंगे। सौम्य सरकार मुसद्दक हुसैन शेयर करते हुए दिखेंगे। हो सकता है इस मैच में अगर थोड़ा भी आ, मतलब टर्न रहा या सेकंड इनिंग में इनकी टीम बॉलिंग डाल रही है तो मुसद्दक हुसैन सामने वाली टीम के लेफ्ट हैंडर के सामने बॉलिंग डाल सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। इनके प्लेयर वाइज स्टैट्स देख लो, हर एक प्लेयर का आपको ओवरऑल स्टैट्स दिख जाएगा यहाँ पे। जैसे इन्होंने साठ मैच में साठ मैच के उनसठ इनिंग में बारह सौ इकसठ रन बाईस के एवरेज से बनाए। इस सीरीज से पहले इनका रिसेंट फॉर्म, लिटन दास का अच्छा खासा फॉर्म है। इस तरीके से आप हर एक प्लेयर का देख सकते हो, ठीक है, इनके हर एक प्लेयर का, और जो भी प्लेयर का रिकॉर्ड अच्छा है उसको मैंने येलो कलर से ऐसे मेंशन कर दिया, तो आपको फोकस मतलब जो प्लेयर अच्छा है उसको पहचानने में ज़्यादा कठिनाई नहीं होगी। और एक चीज़ कि जो भी कोई न्यू प्लेयर खेलता है तो आप यहाँ पे उसका रिकॉर्ड देख सकते हो। अदरवाइज़ आप टेलीग्राम से जुड़े हो तो मैं आपको टेलीग्राम पे इन्फॉर्म कर ही देता हूँ हर एक प्लेयर के बारे में। और एक चीज़, टेलीग्राम से अगर आप जुड़े हो ना तो कभी आप लीव कर जाते हो और दोबारा आपको हमारे चैनल पे आना है तो आपके पास एक ही तरीका है, आप हमारे किसी भी वीडियो, आप हमारे यूट्यूब चैनल पे आओ, किसी भी वीडियो को ओपन करो, वहाँ पे लिंक होगा डिस्क्रिप्शन में और वहीं से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे जाओ। रीज़न इसका यही है क्योंकि काफ़ी सारे फेक चैनल बने हुए हैं, मैंने उनके ऊपर सबके ऊपर कार्रवाई की है, सबका नाम लिख के मैंने नोट करके दे दिया है, आगे बढ़ा दिया, एक हफ्ते में उनका काम तमाम हो जाएगा, ठीक है। बट आपको क्या देखना है, जब भी कभी जुड़ना हो तो यही फॉलो करना है, वापस से वीडियो पे आओ और किसी भी वीडियो को ओपन करो, लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा, वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे आ जाओ कभी भी, ठीक है। अब बात करते हैं साउथ अफ्रीका की playing eleven with recent score. जो इनके इंपॉर्टेंट प्लेयर है Quinton de Kock, Rossouw, Markram, Miller, Parnell, Rabada, Nortje और नगेड़ी। बट चूँकि सामने थोड़ी कमज़ोर टीम है बहुमा का और यहाँ पे केशव महाराज का परफॉर्मेंस निकल के आ सकता है। हालांकि Keshav Maharaj left arm orthodox से सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं और वो लोग स्पिन को अच्छा भी खेलते हैं, तो इनके विकेट मिलने के चांसेस बंद कम हो जाते हैं। लेकिन ये वाइस कैप्टन है तो हो सकता है फिर भी पूरे चार ओवर करा जाए और इनकी टीम अगर प्रेशर ने, इनकी टीम ने अगर प्रेशर बना लिया बांग्लादेश के ऊपर तो इनको भी ईजिली विकेट मिल जाएगा। तो इसीलिए तो ये चीज़ें इन दोनों के ऊपर ध्यान रखना। अब इनकी टीम से कौन कहाँ पे बॉलिंग करता है और कितने ओवर की बॉलिंग करता है। Rabada, Nortje, Wayne Parnell power play में, डेथ में ये चार, इनका मोस्टली रबाडा, नॉर नॉर्के नगेड़ी दिखते हैं, बट नॉर्किया और वेन पार्नेल भी डेथ में आते हैं, तो इनकी टीम का कंफर्म नहीं रहता, बट यही चार में से कोई भी रहेगा। अब जिसका दिन अच्छा रहा डेथ में आ सकता है, या फिर ऐसा भी हो सकता है कभी कभी इनकी टीम करती है कि इन चारों को एक एक ओवर डेथ में दे देती है सोलह से बीस ओवर के बीच में, तो ये चीज़ ध्यान रखना। अब इनकी टीम से यही पांच गेंदबाज है जो अच्छे खासे ओवर डालते हैं। अब यहाँ पे हो सकता है कि किसी एक बॉलर के ओवर कट के मार्करम को मिल जाए, क्योंकि सामने लेफ्ट हैंडर्स हैं, ठीक है। वैसे स्पिन यहाँ पे इतना चलता नहीं है, बट फिर भी अगर दबाव हुआ, लेफ्ट हैंडर टिका हुआ है, पेसर्स काम नहीं आ रहे, तो स्पिनर्स आ सकते हैं और उसमें मार्करम के चांसेस बनते हैं मैचअप के अकॉर्डिंग। तो वैसे लॉजिकली देखा जाए तो केशव महाराज के ओवर कटने चाहिए क्योंकि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, बट ये वाइस कैप्टन भी है टीम के, तो इनको उस सिचुएशन में ओवर मिल जाता है। बट अगर कटने चाहिए तो इनके कटेंगे, या फिर इनमें से कोई भी महंगा साबित हो रहा तो उनके ओवर कट सकते हैं, ये चीज़ ध्यान रखना। बट ज़्यादा चांसेस केशव महाराज के। इनके टीम के भी प्लेयर वाइज स्टैट्स देख सक-, देख सकते हो, हर एक प्लेयर का आपको स्टैट्स देखने मिलेगा ओवरऑल। अभी जब हम टीम बनाएंगे तो हर एक प्लेयर के बारे में बात करेंगे ही करेंगे। आप लोग अभी स्टैट्स देख सकते हो जो कि आपके लिए हर एक प्लेयर का आपको देखने मिल जाएगा। ओवरऑल स्टैट्स ही है, इनका रिसेंट फॉर्म है इस सीरीज़ से पहले का, इस सीरीज़ का हमने ऊपर देख लिया। बाकी दोस्तों इन टीम की हम बात करें तो ये जो रिकॉर्ड है ये वेन्यू रिकॉर्ड नहीं है, ये हेड टू हेड स्टैट्स है, मैंने मिस्टेकनली वेन्यू रिकॉर्ड लिख दिया, ठीक है। ये हेड टू हेड स्टैट्स है। सौम्य सरकार का सत्ताईस का एवरेज है, सैफुद्दीन का बासठ का एवरेज है और मेहदी हसन का सत्ताईस का एवरेज है। साउथ अफ्रीका की तरफ से डेविड मिलर इनको आउट ही नहीं कर पाए हैं बांग्लादेश के बॉलर्स। एक सौ बासठ का एवरेज है, पाँच मैच में एक सौ बासठ रन बनाए हुए हैं। वहीं क्विंटन डिकॉक तैंतीस की एवरेज से रन बनाए और राइले रसो पच्चीस की एवरेज से रन बनाए हुए हैं, बहुमा इकतीस की एवरेज से रन बनाए हुए। ये इस टीम के अगेंस्ट है, बांग्लादेश की टीम के अगेंस्ट। और ये भी वेन्यू रिकॉर्ड नहीं है, ये मैंने मिस्टेकनली लिख दिया है, बट ये हेड टू हेड रिकॉर्ड है, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखना। बांग्लादेश की तरफ से शकीब अल हसन का जो जो है रिकॉर्ड छः मैच में सात विकेट, बाकी सबका डिसेंट सा है। साउथ अफ्रीका की तरफ से रबाडा दो मैच में पाँच विकेट इस टीम के अगेंस्ट। वहीं अगर हम बात करें तो नॉर्किया एक मैच में तीन विकेट, फेलुकावे दो मैच में तीन, तबरेज़ शामसी एक मैच में दो, वेन पार्नेल दो मैच में दो। ये बांग्लादेश के टीम के अगेंस्ट रिकॉर्ड है, ना कि वेन्यू रिकॉर्ड। वेन्यू रिकॉर्ड आपको मिलेगा नहीं, रीज़न वही है दोस्तों आ, कि इन दोनों ही टीम्स ने जो मैचेस खेले इस ग्राउंड पर नहीं खेले हैं अभी तक, ठीक है। तो इसलिए किसी प्लेयर का वेन्यू रिकॉर्ड नहीं मिलेगा। बाकी जो ऊपर मैंने आपको दिखाया वो हेड टू हेड रिकॉर्ड था। अब यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो प्लेयर बैटल थोड़ा देख लो। डेविड मिलर को शकीब अल हसन ने छः गेंदों में एक बार आउट किया, क्विंटन डिकॉक को रहमान ने ओडीआई में उनतीस गेंदों में दो बार आउट किया, मेहदी हसन ने एक बार आउट किया, रिजा हेंड्रिक्स को तस्किन अहमद ने एक बार, मार्करम को तस्किन ने तीन गेंदों में एक बार आउट किया है। वैसे ही अगर हम बात करें यहाँ पे जो Bangladesh batsman versus South Africa bowlers, तो लिटन दास को तबरेज़ शामसी ने एक बार, सौम्य सरकार को रबाडा ने छः गेंदों में दो बार आउट किया, नईम खेल नहीं रहे, मेहदी हसन नॉर्किया ने इनको एक बार आउट किया है। दोस्तों अब हम चलते हैं टीम सिलेक्शन की तरफ। दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से सुनना, क्योंकि यहाँ पे हर एक प्लेयर के बारे में आपको डिटेल्ड एनालिसिस दिया जाएगा, जिससे आपको खुद से कॉन्फिडेंस आएगा कि किस प्लेयर को आप कब ले सकते हो और नहीं ले सकते हो, ठीक है। देखो Quinton de Kock must have pick रहेंगे, एक तो अच्छे टच में दिख रहे थे जिम्बाब्वे के अगेंस्ट, प्लस इससे पहले भी इनका फॉर्म ठीक ठाक फॉर्म में आ गया था और विकेट कीपिंग भी करेंगे तो उसके स्किल से भी आपको पॉइंट देंगे। कुल मिला के मस्ट हैव पिक कप्तान, कप्तान, कैप्टन मटेरियल है, इनको अपनी टीम में ज़रूर रखना। लिटन दास ये अपनी टीम से सेकंड ऐसे बल्लेबाज है जो कि लगातार स्कोरिंग कर रहे थे रिसेंटली, और स्कोरिंग जो कर रहे थे वो 25-30 के अंदर ही कर रहे थे, मतलब इसी के आसपास कर रहे थे, ज़्यादा बड़ा स्कोरिंग एक ही दो मैच में आया था। इनिंग को बिल्ड करना थोड़ा सा दिक्कत हो रहा था इनको, बट देखो ये अभी भी एक डिसेंट चॉइस रहेंगे क्योंकि रन्स तो इन्होंने किए हैं रिसेंटली। तो मैंने इनकी जगह पे एक एक्स्ट्रा ऑलराउंडर लेने को सोचा है, अगर आपको नहीं लेना वो ऑलराउंडर तो आप इनकी जगह पे ले सकते हो, आ, क्योंकि लिटन दास भी स्मॉल लीग के अच्छे पिक रहेंगे। मैं आपको आगे बता दूंगा कि किसके जगह आप ले सकते हो, लेकिन ये विकेट कीपिंग नहीं कर रहे हैं, विकेट कीपिंग नूरुल हसन कर रहे हैं जो कि हार्ड हिटर बैट्समैन है और कभी कभार ये अच्छा खासा स्कोरिंग कर लेते हैं, कम गेंदों में ज़्यादा रन, बट वो कभी कभार। तो फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से एक रिस्की ऑप्शन क्योंकि काफ़ी नीचे आते हैं, बल्लेबाजी कभी कभार ही आती है। राइले रसो लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज है, रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, एक शतक भी आया था इंडिया के अगेंस्ट, हालांकि वो बाउंड्रीज थोड़ी छोटी थी, बट उससे पहले नाइन्टीज़ में भी स्कोरिंग किया और अभी वार्म अप में फोर्टी फाइव का भी स्कोरिंग किया है, बट लास्ट मैच में बैटिंग नहीं आई, तो आप इनको कम मत आंकना, मस्ट पिक रहेंगे। उसके बाद आफिफ हुसैन, ये अपनी टीम के ऐसे बल्लेबाज हो करेंटली बेस्ट फॉर्म में, जो रिसेंटली ट्राई सीरीज हुआ उसमें थोड़ा स्ट्रगल किया, बट उससे पहले अगर आप देखेंगे तो ये अपनी टीम के बेस्ट फॉर्म बल्लेबाज थे और अभी भी इनफॉर्म बल्लेबाज हैं जो अभी लास्ट मैच में इन्होंने अच्छा स्कोरिंग किया, इसलिए इनको लिया हुआ है। सौम्य सरकार चूँकि इस कंडीशन में इनको ओवर ज़्यादा मिलने के चांसेस हैं और लास्ट मैच में तो दो ओवर डेथ में भी आए थे, प्लस ओपन कर रहे हैं। हालांकि रिकॉर्ड इनका कगिसो रबाडा के सामने ख़राब है, बट ओवरऑल अगर आप रिकॉर्ड देखेंगे तो सत्ताईस की एवरेज से इन्होंने साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट रन्स भी बनाए। तो रन्स से मैं ज़्यादा उम्मीद नहीं कर रहा हूँ क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे।
दैट्स वाई मैंने इनको अपनी टीम में रख लिया है। उसके बाद नीचे डेविड मिलर, अगर साउथ अफ्रीका की टीम पहले बल्लेबाजी करेगी तो आप इनको अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हो, क्योंकि इनफॉर्म बल्लेबाज है और कम गेंदों में तेज़ी से रन बनाने के लिए जाने जाते हैं। बट एक रिस्क रहेगा चेजिंग में तो रिस्क रहेगा कि बल्लेबाजी शायद ना आए, ठीक है। फर्स्ट जब तक कि साउथ अफ्रीका खुद से अनएक्सपेक्टेड गेम ना खेले, बट फर्स्ट बल्लेबाजी में भी एक रिस्क ये रहेगा कि इनके टॉप ऑर्डर के बल्लेबाज अच्छे फॉर्म में और बांग्लादेश की टीम इतनी स्ट्रांग नहीं है, तो हो सकता है इनके विकेट गिरे ही ना, और गिरे भी तो अट्ठारहवें उन्नीसवें ओवर में इनकी बैटिंग आए तो शायद उतने रन ना बनाने को मिले, क्योंकि मौका ही नहीं मिलेगा, तो वो एक रिस्क बना रहेगा। नजमुल हुसैन सेंटो, इनके साथ भी वही परेशानी है जो लिटन दास के साथ है। हालांकि लिटन दास तो थोड़ा बहुत कर भी लेते हैं, बट ये मोस्टली पच्चीस तीस के अंदर, बीस तीस के अंदर स्कोरिंग करके जाएंगे, रन्स बनाते हैं और हाईली रेट किए जाते हैं डोमेस्टिकली, और वहाँ पे तो मतलब अच्छे खासे बल्लेबाजी करके दिखाया हुआ है, प्रूफ किया हुआ है। बट इंटरनेशनल लेवल पे एक तो इन्होंने जो रन्स बनाए हैं बीस तीस में ठीक बनाए, बट अगर बात करी जाए उसको बिल्ड करने की और बड़ी पारी में जब पारी पारी को एसेलरेट करने की बारी आती है तो वो अपना विकेट फेंक देते हैं। बस इसी यही एक इनका डिसएडवांटेज है जिसकी वजह से मैं इनको इतना प्रेफर नहीं करता हूँ। लेकिन अगर आपको कोई ऐसा प्लेयर चाहिए जो बीस तीस पॉइंट दे के चले जाए, जो कि फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से कभी-कभी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो आप इनको कंसीडर कर सकते हो। मैंने नहीं लिया हुआ है फिलहाल के लिए। बहुमा इस मैच में आपके लिए ट्रम्प पिक हो सकते हैं, खासकर जब इनकी टीम चेज़ करे। इनका फॉर्म अच्छा नहीं है, बट ये ओपन करने आएंगे, किसी भी सिचुएशन में ये ओपन करने ही आएंगे। और इस सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि सामने थोड़ी कमज़ोर टीम है in compare to South Africa, तो हो सकता है ये अपने आप को पूरा मौका दे, खास करके चेजिंग में। उतने रन बनाने को ना मिले तो ये अपने आप को पूरा समय देंगे, क्रीज पे समय व्यतीत करेंगे, थोड़ा कॉन्फिडेंस आएगा, फिर शॉट्स भी लगा सकते हैं। बट रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, मोस्ट ऑफ द गेम्स में दस में से एक ही दो बार चलते हैं, तो इसलिए मैं ज़्यादा इनको प्रेफर नहीं करता हूँ। फर्स्ट बल्लेबाजी में आप इनको छोड़ सकते हो या ले भी सकते हो, कमज़ोर टीम के अगेंस्ट परफॉर्म कर सकते हैं, बट वही है फॉर्म अच्छा नहीं है, मैंने नहीं लिया है। चेजिंग में थोड़ा ज़्यादा प्रेफर आप करना चाहें, थोड़ा रिस्क लेके तो कर सकते हो। टी स्टब्स काफ़ी नीचे आएंगे, बॉलिंग के चांसेस तो बनते हैं, लेकिन इनकी टीम इनको एदन मार्करम से मतलब ऊपर प्रेफर नहीं करेगी बॉलिंग में। बल्लेबाजी फर्स्ट बल्लेबाजी में आ सकती है, बट वही चीज़ है, कितने गेंदे खेले मिले ना मिले, तो एक रिस्क बना रहेगा। ऑलराउंडर सेक्शन में शकीब अल हसन मस्ट पिक रहेंगे, क्योंकि दोनों तरफ से बैटिंग बॉलिंग करेंगे, प्लस कप्तानी मटेरियल भी है। Wayne Parnell wicket taking bowler है, एक्सपीरियंस बॉलर है, मस्ट पिक रहेंगे। एदन मार्करम बॉलिंग के चांसेस बनते हैं, अगर फुल मैच हुआ तो ये आपके लिए एक अच्छी चॉइस हो सकते हैं, क्योंकि बॉलिंग भी कर सकते हैं, प्लस टू डाउन बल्लेबाजी और बल्लेबाजी से अच्छी फॉर्म में। अगर इनकी टीम चेस कर रही है, आपको लगता है इनको बॉलिंग नहीं मिलेगी, तो आप इनकी जगह पे बहुमा को लेके जा सकते हो, जो कि आपको ओपन करते हुए दे सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस है। मैंने मुसद्दक हुसैन को लिया क्योंकि साउथ अफ्रीका टीम में भी लेफ्ट हैंडर्स हैं, तो हो सकता है इनको बॉलिंग मिले, प्लस बैटिंग से भी अच्छी हिटिंग कर लेते हैं, ठीक है। तो आप इनके जगह पे अगर आप इनको नहीं लेना चाहते हो तो आप इनकी जगह लिटन दास को ले सकते हो, जैसा मैंने आपको बताया। बट मैं अभी के लिए मुसद्दक हुसैन के साथ जा रहा हूँ। हो सकता है इनकी टीम मेहदी हसन मिराज को खिला ले, क्योंकि ऑफ स्पिनर है, तो खिलाएंगे तो शायद सौम्य सरकार की जगह खिलाएंगे।
बट मुझे लगता नहीं है मुसद्दक हुसैन है ऑफ स्पिनर, तो और सौम्य सरकार है जो कि ऑस्ट्रेलियन कंडीशन में उनको सूट करेगा, तो मुझे लगता है मेहदी हसन मिराज शायद ना खेले और नीचे कोई अच्छा ऑप्शन है नहीं जो कि खेल रहा हूँ। अब मैंने यहाँ से साउथ अफ्रीका के बॉलर्स को कवर करने की कोशिश की है, नगीड़ी, नॉर्किया और रबाडा, इन तीनों को मैंने कवर करने की कोशिश की है क्योंकि एक्सपेक्टेशन यही है कि बांग्लादेश के मैक्सिमम विकेट गिरेंगे इसलिए। और नगीड़ी तो विकेट टेकिंग बॉलर है, रबाडा भी विकेट टेकिंग बॉलर है, नॉर्किया थोड़ा टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में उतना विकेट नहीं ले पाए, बट इनके पास काबिलियत है जो विकेट निकालने की क्षमता रखते हैं। उसके अलावा अगर हम बात करें बांग्लादेशी बॉलर्स का तो देखो तास्किन अहमद, इनके पास पेस है बट इनका लाइन लेंथ अगर भटकता है तो अच्छा खासा पेस का फ़ायदा उठा लेते हैं बल्लेबाज, बट ऑस्ट्रेलियन कंडीशन में ये आपको थोड़ा सा इनको सूट करता है वो कंडीशन, तो हो सकता है अच्छा लेते हुए मतलब विकेट लेते हुए दिख जाए, बट ये उतने विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज नहीं है। भले एक आध मैच में विकेट ले लेते हैं, उसके बाद विकेट ले जाते हैं, इनकंसिस्टेंट रहते हैं, तो मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करता हूँ। लास्ट मैच में भले चार विकेट लिए, बट यही है कि रीज़न कि उतने विकेट टेकिंग नेचर के नहीं है, इनकंसिस्टेंट रहते हैं, इस वजह से मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करता हूँ। इससे अच्छा हसन महमूद और मुस्ताफिजुर को आप ट्राई कर सकते हो, खास करके फर्स्ट बॉलिंग में ये दोनों आपको दथ में दिख सकते हैं, इवन तास्किन भी दिख सकते हैं क्योंकि अगर इनके main death bowler out of form रहते हैं तो ये दथ में आ जाते हैं तो उस सिचुएशन में। बट हसन महमूद थोड़े ज़्यादा विकेट टेकिंग नेचर के गेंदबाज है, हालांकि एक्सपीरियंस तास्किन अहमद को ज़्यादा है। मुस्ताफिजुर तो थोड़ा सा फॉर्म से स्ट्रगल कर रहे हैं, इनको उतना ज़्यादा विकेट नहीं मिले रिसेंटली, बट ये अपनी टीम के सबसे सधे हुए गेंदबाज हैं जो कि डेथ में भी गेंदबाजी करते हैं, वेरिएशंस भी है, स्टार्टिंग में स्विंग भी प्राप्त करते हैं, कुल मिला के कंप्लीट पैकेज है अपनी टीम के लिए बॉलिंग से। तो इनका थोड़ा फॉर्म गड़बड़ है इसलिए मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं कर रहा, बट आप इनको अपनी टीम में ले सकते हो। फर्स्ट बॉलिंग के केस में हसन महमूद और मुस्ताफिजुर में से आप किसी को लेना चाहो तो ले सकते हो मुसद्दक हुसैन के जगह पे। केशव महाराज लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स है, सामने वाली टीम में लेफ्ट हैंडर्स ज़्यादा है इसलिए मैं ज़्यादा सजेस्ट कर नहीं रहा हूँ, बट ये वाइस कैप्टन है, अपने आप को पूरा मौका दे सकते हैं और हो सकता है अगर इनकी टीम ने प्रेशर क्रिएट कर लिया तो वो लोग ईजिली विकेट भी दे दें इनको। तो एक आध मिनी जेल की टीम में ट्राई कर लेना, नीचे और कोई उतना अच्छा ऑप्शन है नहीं जो कि खेल रहा हो। तो अभी के लिए जो टीम बन रही है कुछ इस प्रकार से, कप्तानी मैंने क्विंटन डिकॉक, वाइस कप्तानी शकीब अल हसन को दी है, आप कगिसो रबाडा को दे सकते हो या साउथ अफ्रीका के किसी भी बॉलर को आप कप्तानी वाइस कप्तानी दे सकते हो, ठीक है। और ग्रैंड लीग में सौम्य सरकार चूँकि बैटिंग बॉलिंग दोनों करेंगे, राइले रसो, एदन मार्करम और साउथ अफ्रीका के कोई भी bowler even including Keshav Maharaj, उनको भी ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन आप बना सकते हो, ठीक है। आपको अंदर समझाया हुआ है केशव महाराज कब अच्छे से बॉलिंग कर सकते हैं। उसके अलावा ट्रंप पिक के तौर पे जो आपके लिए ऐसे पिक हो सकते हैं हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड, तो वो है लिटन दास और मुसद्दक हुसैन, आपको इन दोनों के बारे में समझाया। हसन महमूद, मुस्ताफिजुर रहमान फर्स्ट बॉलिंग में, नजमल हुसैन शांतो, तेम्बा बाउमा, केशव महाराज, सबके बारे में डिस्कशन किया है कब कौन बेहतर कर सकता है और कैसे बेहतर कर सकता है, आप कब आप इन, कब आप इनको अपनी फैंटेसी टीम में ट्राई कर सकते हो, तो उसके अकॉर्डिंग आप इनको ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो एज अ प्लेयर रोटेशन के रूप में। अगर आप थोड़े रिस्क टेकर हैं तो आप स्मॉल लीग में भी ट्राई कर सकते हो। अदरवाइज इस टीम में कुछ भी चेंज होगा हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर इन्फॉर्म करेंगे, जो कि आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के कमेंट सेक्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, जाइए और जुड़ जाइए, बिल्कुल फ्री है। थैंक यू सो मच दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए, मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।